नवस्कार में शुवानी बिहारी नूज में आप सभी का स्वागत करते हूँ और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आजू फल के बारे में अगर स्वास्त रहना है तो खान पान पे अच्छे से ध्यान देना होगा जिसमें अहम भूमी का निभाते हैं हडी सबजियां और फल और आज ऐसे ही एक फल आजू की बात करेंगे जो खाने में स्वाधिस्ट होने के साथ साथ स्वास्त पर भी अच्छा प्रभाव डालता है हमें बिमार्यों से लड़ने में मदद करता है आजू सफेद या पेले रंग का चोटा सा मीथा फल होता है जिसे सीधे फल की रूप में या विवे निवेंजनों में डाल कर खाया जा सकता है साथ ही आडू में फाइटोकेमिकल्स, डाइट्री फाइबर और पॉलिफेनोल की भड़पूर मात्रा होती है ये सभी स्वास्त के लिए फायदेमंद होते हैं इनके अलावा आडू में इंटी कैंसर, इंटी अलेर्जिक, इंटी टूमर, इंटी बैक्टिरियल, इंटी माइक्रोबियल और इंटी इंफ्लेमेटरी प्रभाव होते हैं इनकी वज़़ से आडू स्वास्त पर सकारात्मक असर डालने और बिमारी से बचाव करने में मदद करता है बढ़ते वज़न को कम करने के तरिके में योग और एक्सरसाइज के साथ ही डायट का भी अहम उगदान होता है ऐसे में आप अपने डायट में आदू को शामिल कर सकते हैं आजू में पॉलिफेनॉल्स होते हैं जो एंटी ओबेसिटी प्रभाव दिखाते हैं आजू वसा अफ्शोसन को रोक कर और एनर्जी मेटाबॉलिस्म को बढ़ा कर मोचापे को कम कर सकता है इसी वज़ा से इसे खाने के फायदे में वजन कम करना भी शामिल है आजू खाने से कैंसर से बचाओ हो सकता है इसके छिलके में एंटी कैंसर प्रभाव होता है जो कैंसर की समस्या को पनपने से रोक सकता है इसके अलावा इसमें पॉलिफेनॉल्स होते हैं जिन्हें anti-corcinogenic agent माना जाता है, इससे best cancer के खत्रे को दूर करने में मदद मिलती है। आजो का उप्योग आँखों को स्वस्त रखने में कर सकते हैं। सूखे आजों में vitamin B2 होता है, जो glucoma की समस्या को दूर करने में मदद कर सकता है। glucoma आँखों से जोड़ी एक समस्या है, जिसके कारण दिखाई देना कम हो सकता है। साथ ही आजों में मौझूद ketinoid भी आँखों को स्वस्त बनाया रखने में मदद करते हैं। आजों खाने से कब्स की समस्या से राहत मिलती है, इसमें भरपूर मात्रा में फाइबर होता है, इसमें कब्स की समस्या में राहत मिलती है, ऐसे में अगर किसी को कब्स है तो उन्हें आजों खाना चाहिए। आजू खाने के फायदे मन में हिर्दे स्वास्त भी सामिल है, आजू में फ्लेवोनोइट की अच्छी मात्रा होती है, जो लिपिट प्रुफाइल में सुधार करता है, इसे हिर्दे रोग के खतरे से बचाओ हो सकता है, साथ ही फ्लेवोनोइट स्योक्त डाइट हिर्दे कम करके चिंता और डेप्रेशन से बचाव किया जा सकता है आजो का उप्यों करने से बढ़ती उम्र की प्रकेडिया धीमी होती है आजो में फ्लेबोनोइट्स होते हैं जो एंटी एजिंग अजेंड के तरह काम करते हैं इससे असमय आने वाले भुठापे से बचाव हो सकता ह गर्वावस्था के दोडान खाये जाने वाले हार में आजो को भी शामिल किया जा सकता है इससे गर्वावस्था के समय जरूरी पोशक्ततों की पुर्ति करने में मदद मिलती है इसमें फाइबर होता है जो प्रेग्नेंसी में पाचन किया को बेहतर रखने का काम करता है को कम करने में मदद करता है आजों के फायदे तोचा के लिए भी फायदे मंद हो सकते हैं यह यूवी किर्णों से होने वाले स्कीन कैंसर के खतरे से बचाव करता है साथ ही आजों में एंटी मार्क्रोबियल और एंटी बैक्टरियल गुन होता है जो तोचा को इंफेक्शन से बचाय रखने में मदद करता है, इसके अलावा सुरज के नुकसान दाय, किर्णों से होने वाले स्किन ट्रैमेज और समय से होने वाले बुढ़ापे से भी आडो बचाव करता है, बालों के लिए भी यह फायदे मंद है, विटामिन A, राइबोफलेवीन, विटामिन C, निया का जढ़ना कम करता है, आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, और हम आशा करते हैं कि आडो से संबंदित हमारा यह वीडियो, आपको अच्छा लगा होगा, अगर आपकी सीवी शेपर हम से कुछ और पूछना चाते हैं, तो हमें आपके सवालों की जवाब देने में खुशी होगी, आप हमें अपने सवाल कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, धन्यवाद.